Chanakya IAS academy current affairs में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं Vyom Mitra robot के बारे में। chnadryaan3 मिशन की सफलता के बाद ISRO अब अपने अगले मिशनों पर फोकस कर रहा है, जिसमें सूर्य मिशन आदित्य एल वन और भारत का पहला मानव मिशन Gaganyaan शामिल है। ISRO जहां आदित्य एल वन मिशन को सितंबर के पहले सप्ताह में भेजने की तैयारी में है, वहीं अक्टूबर के पहले या दूसरे हफ्ते में Gaganyaan Mission के तहत एक स्पेसक्राफ्ट अंतरिक्ष में भेजा जाएगा। इसे भारत के पहले मानव मिशन के रिहर्सल के रूप में भेजा जा रहा है। यह वही रूट फॉलो करेगा जिससे पहला मानव मिशन धरती की ओर लौटेगा। Gaganyaan Mission की तैयारी में ISRO बहुत पहले से काम कर रहा है। इसी कड़ी में एक स्पेसक्राफ्ट के माध्यम से महिला robot Vyommitra को space में भेजने की तैयारी की जा रही है। इसे अक्टूबर के पहले या दूसरे सप्ताह में भेजा जा सकता है। कोविड महामारी के कारण Gaganyaan प्रोजेक्ट में देरी हो गई है, इसलिए इसे इस वर्ष भेजा जा रहा है। अब हम बात करेंगे Vyommitra robot के बारे में। ISRO के महिला Vyommitra robot को Gaganyaan Mission के तहत इसी साल space में भेजा जाएगा। Vyommitra दो संस्कृत शब्दों व्योम अर्थात अंतरिक्ष और मित्र अर्थात मित्र और दोस्त से मिलकर बना है। Vyommitra Half Humanoid का प्रोटोटाइप है, जिसे मानव रहित Gaganyaan Mission के लिए तैयार किया गया है। Vyommitra मॉड्यूल मापदंडों के माध्यम से संचालित हो सकता है, साथ ही यह अलर्ट भी भेज सकता है। साथ ही यह अंतरिक्ष यात्रियों से बातचीत कर सकता है, उन्हें पहचान सकता है और उनके प्रश्नों का उत्तर भी दे सकता है। यह Half Humanoid अंतरिक्ष में मानव कार्यों का अनुकरण करेगा। ISRO के महिला Vyommitra robot को तीन साल पहले ही दुनिया के सामने पेश किया गया था। इसे दुनिया की best space explorer humanoid robot के रूप में जाना जाता है। इसे सबसे पहले 2021 में event human space flight and exploration के उद्घाटन सत्र में लॉन्च किया गया था। अब हम बात करेंगे Gaganyaan Mission के बारे में। भारत के Gaganyaan Mission का उद्देश्य मानव अंतरिक्ष उड़ान क्षमता का प्रदर्शन करना है। इस मिशन के तहत तीन space क्रू मेंबर को space में भेजने की योजना है और उन्हें सुरक्षित भारतीय समुद्री जल क्षेत्र में उतार कर पृथ्वी पर लाने की योजना है। इसे तीन दिनों के लिए लॉन्च किया जाएगा। इसके तहत space क्रू space में 400 किलोमीटर की ऑर्बिट तक जाएंगे। Gaganyaan Mission के तहत क्रू मेंबर को सुरक्षित रूप से अंतरिक्ष में ले जाने के लिए मानव रेटेड लॉन्च व्हीकल सहित कई महत्वपूर्ण प्रौद्योगिकियों को विकसित किया जा रहा है। space में क्रू मेंबर को पृथ्वी जैसा वातावरण प्रदान किया जाएगा। आपातकाल की स्थिति के लिए भी क्रू मेंबर को प्रशिक्षित किया गया है।
Gaganyaan mission को लॉन्च करने के लिए ISRO अपने पावरफुल rocket GSLV MK3 का उपयोग करेगा। इस rocket को GSLV MK3 के नाम से ही जाना जाता है। इसके पेलोड में क्रू मॉड्यूल और सर्विस मॉड्यूल शामिल हैं। क्रू मॉड्यूल अर्थात मानव को ले जाने वाला स्पेसक्राफ्ट और सर्विस मॉड्यूल अर्थात दो तरल प्रणोदक इंजनों द्वारा संचालित। इस पूरे मिशन में फ्रांस भारत का सहयोगी बना है। भारत और फ्रांस की अंतरिक्ष एजेंसियों ने भारत के पहले मानव अंतरिक्ष मिशन Gaganyaan के लिए सहयोग के लिए एक समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। फ्रांस के पास अंतरिक्ष चिकित्सा के लिए एक अच्छा सिस्टम मौजूद है। इसमें CNES की सहायक कंपनी MEDES अंतरिक्ष क्लिनिक भी है, जिसमें अंतरिक्ष सर्जन प्रशिक्षण लेते हैं। इसके साथ ही आज का ये टॉपिक यहीं पर समाप्त होता है। हम फिर मिलेंगे एक नए विषय के साथ। तब तक के लिए आप हमारे YouTube चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद। Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.